भर दे ससुराल कपड़ों से। कपड़े कपड़े कपड़े। हमारी प्यारी प्रियंका, जिसे दुनिया में अगर कुछ सबसे ज़्यादा पसंद है तो वो है सिर्फ और सिर्फ कपड़े खरीदना। उसे कहीं भी कपड़े दिख जाए तो वो उन्हें खरीदे बिना खुद को रोक नहीं सकती, चाहे फिर उसे वो कपड़े पहनने हो या ना हो। इस चक्कर में उसकी अलमारी या यूं समझ लो उसका पूरा कमरा सिर्फ और सिर्फ उसके कपड़ों से भरा हुआ है, जिसे देखकर अब उसकी मम्मी परेशान हो चुकी है। क्या बात कर रही यार, फिफ्टी परसेंट डिस्काउंट, भेज भेज मुझे भी जल्दी से वो लिंक भेज। इस बार ना मैं कुर्ती खरीदूंगी, आजकल कुर्ती पहनने का ट्रेंड बहुत चला हुआ है और मैंने इंस्टा पर कुर्ती पे कोई फ़ोटो पोस्ट भी नहीं की, तो वो भी हो जाएगी। चल बाय। हे भगवान, दिन निकला नहीं और फिर से तेरे कपड़ों का ये पुराण शुरू हो गया। अरे बेटा, पहले ही तेरे पास इतने कपड़े पड़े हुए हैं, उन्हें रखने की तो जगह घर में बन नहीं रही, ऊपर से तुझे और कपड़े मंगाने हैं। मम्मी कितने ही कपड़े हैं मेरे पास, आपको पता भी है आजकल लड़कियों के पास कितने कितने कपड़े होते हैं। अब जो चीज़ ट्रेंड में आएगी वो तो खरीदनी पड़ेगी ना। पता नहीं क्या तेरा ट्रेंड व्रेंड समझ में नहीं आता। अरे तू इतने कपड़ों का करती क्या है? कपड़े खरीद खरीद कर पूरे कमरे को कबाड़ खाना बना दिया है। अभी से अपनी आदत सुधार ले, वरना कुछ दिनों बाद जब शादी होकर ससुराल जाएगी ना तो तेरी सास ये सब नहीं झेलने वाली। डोंट वरी मम्मी, आप रिलैक्स करो, अपनी सास को तो मैं संभालूंगी और आप देखना मैं उनको भी अपने जैसा बना दूंगी। <laughs> फिलहाल मैं चली शॉपिंग करने। अपनी फ्रेंड के भेजे हुए लिंक से प्रियंका बहुत सारे कपड़े फिर से मंगा लेती है और हर ड्रेस में फ़ोटो खींच खींच कर इंस्टा पर अपलोड कर देती है। ओ my God, पूरे दस हज़ार फॉलोअर्स हो गए मेरे तो इंस्टा पर। अब तो मुझे टेन के वाला केक कट करके इंस्टा पर फ़ोटो पोस्ट करनी पड़ेगी, <laughs> वरना सब लोग क्या सोचेंगे। ओ हाँ, मैं पिंक थीम रखूँगी, स्ट्रॉबेरी केक, पिंक डेकोरेशन और पिंक ड्रेस। लेकिन पुरानी वाली पिंक ड्रेस में तो मैंने इंस्टा पर ऑलरेडी फ़ोटो पोस्ट की हुई है। चलो कोई बात नहीं, नई ड्रेस मंगा लेती हूँ। प्रियंका अपने इंस्टाग्राम का टेन के फॉलोअर्स का सेलिब्रेशन करने के लिए पिंक कलर की नई ड्रेस पहनकर केक कट करते हुए फ़ोटो अपलोड करती है। तभी ऋषि को इंस्टाग्राम पर उसकी वो पोस्ट नजर आती है। अरे कौन है ये लड़की, इतनी सुंदर, इससे तो बात करनी पड़ेगी भाई। ऋषि पोस्ट पर कमेंट करते हुए उसे टेन के फॉलोअर्स कंप्लीट होने पर कॉन्ग्रेचुलेट करता है और धीरे धीरे उनकी बातें शुरू हो जाती हैं और कब वो प्यार में बदल जाती है उन्हें भी पता नहीं चलता। और कुछ टाइम बाद दोनों अपने अपने परिवारों की रजामंदी से शादी भी कर लेते हैं। अब शादी के कुछ दिन तक तो प्रियंका को शॉपिंग करने का टाइम ही नहीं मिलता, लेकिन कुछ दिन बाद वो फिर से अपनी शॉपिंग की आदत से मजबूर नए कपड़ों की छानबीन शुरू कर देती है।
अरे वाह प्रियंका, तुम्हारी ये साड़ी तो बहुत ही सुंदर लग रही है, कहाँ से ली तुमने? ये तो मैंने जमुना मार्केट से खरीदी थी दीदी, वहाँ पर सेल लगी हुई थी ना, तो एक के साथ एक फ्री मिल रही थी तो मैंने ले ली। अच्छा, एक के साथ एक फ्री, तब तो मैं भी लूँगी। वैसे कितने में पड़ी तुम्हें ये साड़ी? वैसे तो चार हज़ार की थी दीदी, लेकिन सेल में खरीदी तो <laughs> दो में मिल गई। क्या? तब तो सेल वाले ने तुम्हें लूट लिया, क्योंकि ये साड़ी वैसे भी दो हज़ार की ही मिलती है। दो साड़ी का भाव एक साड़ी में लगा दिया और बता दिया कि एक के साथ एक फ्री है और तुमने मान भी लिया। अरे तुम्हें शॉपिंग करनी हो ना तो मेरे साथ चला करो। अरे नहीं दीदी, इस साड़ी की क्वालिटी अच्छी वाली है, इसलिए ये महंगी ही मिलती है। खैर ये सब छोड़िए, ये देखिए साड़ी कितनी सुंदर लग रही है ना, आजकल ऑनलाइन बहुत अच्छे अच्छे कपड़े आ रहे हैं। अरे लेकिन ऐसी एक साड़ी तो ऑलरेडी तुम्हारे पास है ना, वो पर्पल कलर वाली। हाँ है तो, लेकिन मेरा सेम साड़ी में ये वाला कलर खरीदने का भी मन है। और मेरा मानना तो यही है कि जो चीज़ खरीदने का मन करे उसे बस खरीद लो, खामखा अपने मन को क्यों मारना। अरे क्या बातें चल रही है मेरी दोनों भाभियों के बीच, कोई मुझे भी बता दो। अरे कुछ नहीं, हम बस ऑनलाइन साड़ियाँ देख रहे थे। मुझे ना ये पाँच छः साड़ियाँ बहुत पसंद है तो बस वही ऑर्डर कर रही हूँ। क्या पाँच छः साड़ियाँ? लेकिन भाभी अभी शादी में ही तो आप अपने लिए पचास साड़ियाँ लेकर आई हो, आप इतनी सारी साड़ियाँ रखोगी कहाँ? अरे इतनी बड़ी अलमारी है मेरे पास, वो तो अभी भी आधी ही भरी है। और ऋषि जी की अलमारी भी तो है, उनकी अलमारी में तो उनके थोड़े से ही कपड़े हैं। मैं अपनी पचास साड़ियाँ उनकी अलमारी में शिफ्ट करने वाली हूँ, बाकी जो नए कपड़े खरीदूंगी ना वो अपनी अलमारी में रख लूँगी। वैसे तुम्हारा ये सूट बहुत अच्छा लग रहा है शीना, कहाँ से खरीदा? अच्छा ये ये तो मैंने मेरे पिछले बर्थडे पर ख़रीदा था, मार्केट में वो सरोज गारमेंट्स है ना, वहाँ से। अच्छा, तब तो मैं अभी वहाँ पर जाऊँगी। रोज़ रोज़ साड़ी भी तो नहीं पहनी जाती ना, जिस दिन साड़ी पहनने का मन नहीं करेगा उस दिन सूट पहन लूँगी। <laughs> अच्छा मुझे ना अभी अपनी एक फ्रेंड के साथ शॉपिंग पर जाना है तो मैं चलती हूँ, आप दोनों को भी चलना है तो आ जाइए ना। अरे नहीं प्रियंका, तुम जाओ, शॉपिंग करने के लिए तुम एक ही काफ़ी हो। प्रियंका अपनी फ्रेंड के साथ शॉपिंग करने के लिए चली जाती है और वापस आते हुए शीना की बताई हुई शॉप से खूब सारे सूट खरीद कर ले आती है। उफ, मुझे तो लगा था ये बहुत बड़ी अलमारी है, लेकिन ये तो इतने से ही कपड़ों में भर गई। हे भगवान, अलमारी में ये इतने सारे कपड़े कहाँ से आ गए? कपड़ों की दुकान खोलने के बारे में सोच रही हो क्या तुम? अरे नहीं जी, इतने से कपड़ों से कोई कपड़ों की दुकान खुलती है क्या? ये तो मेरे कपड़े हैं, मैं आज खरीद कर लाई थी। क्या इतने सारे कपड़े? इतने सारे कपड़े तुमने एक दिन में खरीदे? अरे इतने सारे कहाँ हैं, बस थोड़ी सी ही तो है। देखिए अब मैंने ना डिसाइड किया है कि कम से कम पंद्रह दिन तो शॉपिंग पर नहीं जाऊंगी, इसलिए पंद्रह जोड़ी सूट लेकर आई हूँ। और सहेली के साथ बाहर गई थी ना तो वहाँ मुझे ये कुछ ड्रेसेस पसंद आ गई। हम कभी बाहर डिनर वगैरह पर जाएंगे तो उसके लिए मैंने ये ले ली और बहुत सस्ती मिल रही थी, मैंने पूरी दस खरीद ली। अच्छी है ना? अरे वो सब छोड़ो, लेकिन पहले ये बताओ कि तुम्हारे पास ऑलरेडी इतने सारे कपड़े हैं और इतने सारे कपड़े तुम आज और खरीद कर ले आई और बोल रही हो कि अभी मैं पंद्रह दिन के लिए शॉपिंग पर नहीं जाऊंगी, इसका मतलब पंद्रह दिन के बाद फिर इतने कपड़े खरीद कर लाओगी? हाँ।
अगर मैंने कुछ ऑनलाइन शॉपिंग नहीं की तब तो जाना ही पड़ेगा ना। एक महीने तक तो ये कपड़े चले ही जाएंगे। और वैसे भी ना मुझे एक कपड़ा दोबारा पहनना पसंद नहीं है। आप जानते हो ना, मैं हर रोज़ अपने आउटफिट की एक पोस्ट तो इंस्टाग्राम पर ज़रूर डालती हूँ और वो हमेशा डिफरेंट ही होना चाहिए, वरना लोग क्या सोचेंगे, इसने अभी छः महीने पहले ही तो ये कपड़े पहने थे और आज फिर से पहन लिए। <laughs> ना बाबा ना, ये मेरे लिए इंसल्ट है।
हे भगवान, इस हिसाब से तुम साल भर के तीन सौ पैंसठ जोड़ी कपड़े खरीदोगी और ये प्रोसेस हर साल रिपीट होगा। लगता है एक दो साल में हमारा पूरा घर पूरा का पूरा कपड़ों से ही भर जाएगा और हम रोड पर रहेंगे।
अरे नहीं ना, एक साल में जो कपड़े पहनूंगी वो मैं अगले साल फेंक दूंगी और अगले साल कपड़ों का नया स्टॉक आएगा। और वैसे भी आजकल ना ट्रेंड इतनी जल्दी जल्दी चेंज होते रहते हैं, एक साल का कपड़ा दूसरे साल में रिपीट करना, अरे मेरा स्टाइल बिल्कुल भी नहीं है। खैर अभी तो मुझे इन कपड़ों की प्रॉब्लम सॉल्व करनी है। अपने कुछ पुराने कपड़े तो मैंने आपकी अलमारी में रख दिए, लेकिन ये सारे नए कपड़े ना मेरी अलमारी में नहीं आ रहे हैं, मेरी थोड़ी हेल्प करो ना।
अगर ऐसा ही चलता रहा तो तुम्हारे कपड़े इन अलमारियों में ही क्या, इस पूरे कमरे में भी नहीं आएंगे।
अरे बाबा मुझे लेक्चर मत दो, अगर हेल्प करनी है तो करो वरना मत करो। ऋषि जैसे तैसे प्रियंका की हेल्प करके अलमारी में सारे कपड़ों को ठूस देता है।
<sighs> अरे कैसा काम था ये, सांस फूल गई मेरी। प्लीज़ दोबारा मुझसे ऐसा कुछ मत करवाना। सच बताओ ना, जितने कपड़े तुमने मुझसे इन दोनों अलमारी में ठुसवाए उतने कपड़े आज तक मैंने कभी किसी दुकान वाले के पास भी नहीं देखे। ऐसा लग रहा है जैसे दुकान वालों को होलसेल में कपड़े सप्लाई करती हो तुम।
क्या आप भी ना हमेशा मजाक करते रहते हो। चलो चुपचाप सो जाओ, वैसे भी ये कपड़े सेट करने में बहुत थक गई हूँ मैं। ऋषि को लगा था कि आज उसने कपड़े सेट करने में इतनी मेहनत की है तो कम से कम कुछ दिन तो उसे रेस्ट मिलेगा, लेकिन अभी नहीं। अभी तो प्रियंका ने ऑनलाइन साड़ियाँ भी ऑर्डर की हुई थी। अगले दिन डिलीवरी बॉय प्रियंका को साड़ियाँ देकर जाता है।
अरे बहू, ये इतना सारा सामान क्या मंगा लिया तूने? घर का राशन मंगाया है क्या?
नहीं ना माँ जी, ये घर का राशन नहीं है, मेरी साड़ियाँ हैं। मैंने ऑनलाइन देखी थी, मुझे अच्छी लगी तो मैंने दस जोड़ी मंगा ली।
क्या दस जोड़ी? घर में सबके लिए मंगा ली है क्या बहू?
नहीं माँ जी, अभी तो सिर्फ अपने लिए मंगाई है। अगर आपको भी अच्छी लगे तो आप मुझे बता दीजिए, मैं आपके लिए भी मंगा दूंगी।
अरे नहीं नहीं नहीं, रहने दे।
अच्छा ओके मम्मी जी, वैसे आप मेरी एक अच्छी सी फ़ोटो खींच दोगी क्या?
फोटो? क्यों?
मम्मी जी आज मैं सुबह ऋषि जी को बोलना भूल गई, वरना वही हर रोज़ मेरी पिक्चर क्लिक करते हैं ना, वो मुझे इंस्टाग्राम पर पोस्ट करनी होती है इसलिए।
अच्छा, वैसे मुझे कुछ समझ में तो नहीं आया, लेकिन तू कह रही है तो खींच देती हूँ ला।
यहाँ पर नहीं मम्मी जी, गार्डन में खींचो, बैकग्राउंड भी तो अलग अलग होने चाहिए ना।
अच्छा बाबा, गार्डन में चल।
प्रियंका अपनी नई साड़ी में खूब सारी फोटोज़ खिंचवा कर इंस्टाग्राम पर अपलोड करती है। अच्छा मम्मी जी, अभी ना मेरी अलमारी में कपड़े रखने की जगह नहीं है, तो मैं ये साड़ियाँ आपकी अलमारी में रख दूँ?
क्या इतनी जल्दी तेरी अलमारी भी भर गई?
चल कोई बात नहीं, रख दे, वैसे भी मेरी अलमारी में तो मेरे थोड़े से ही कपड़े हैं।
प्रियंका अपनी नई साड़ियों को और बाकी के कुछ कपड़े भी अपनी सासू माँ की अलमारी में रख देती है। दो तीन दिन बाद वो फिर से मार्केट जाकर नए कपड़े खरीद कर ले आती है और फिर से अपनी सासू माँ की अलमारी में सारे कपड़े रख देती है। एक हफ्ते के अंदर अंदर वो अपनी सासू माँ की पूरी अलमारी को अपने कपड़ों से भर देती है। तभी कुछ दिन बाद जब सब लोग सीरियल देख रहे थे तो प्रियंका वहां आती है। एक मिनट, वीडियो पोस्ट करना दीदी। ओ my God, कितना सुंदर डिज़ाइन बनाया है ब्लाउज का, और इसका अनारकली तो देखो कितना प्यारा लग रहा है। आ, बस एक मिनट रुकना, मैं अभी अपना फ़ोन लेकर आती हूँ। इसकी फ़ोटो क्लिक करके अपनी बुटीक वाली को भेजूंगी। मुझे भी ना सेम टू सेम ऐसा ही ब्लाउज और अनारकली बनवाना है। प्रियंका भाभी को तो कहीं नए कपड़े दिखे नहीं और वो शुरू हो जाती हैं। अरे भाभी, अभी तो इतने सारे कपड़े खरीदे आपने और अपनी बुटीक वाली से भी कपड़े वापस सिलवाओगी? मम्मी की अलमारी को तो आपने पूरा का पूरा भर दिया, अब क्या हमारी अलमारी की बारी आने वाली है? <laughs> क्या तुम भी, अभी फ़ोटो क्लिक करने दो मुझे। अगर इस डिज़ाइन वाले ब्लाउज़ में साड़ी पहनकर मैंने इंस्टा पर पोस्ट कर दी ना तो मैं तो छा ही जाऊंगी। देखना आप लोग कितने सारे फॉलोअर्स बढ़ जाएंगे मेरे।
हे भगवान, तुम और तुम्हारे फॉलोअर्स एक दिन हमारे घर को पूरी तरह कपड़ों से भर दोगे। तुम्हें नहीं लगता प्रियंका, जिस चीज़ की ज़रूरत जितनी हो उसे उतनी ही मात्रा में खरीदना चाहिए?
देखो दीदी, ज़रूरत का तो मुझे पता नहीं, लेकिन मैं अपनी इच्छाओं को नहीं मारना चाहती। वैसे भी जीने के लिए एक ज़िंदगी मिली है तो जो अच्छा लगता है वो करो।
मुझे ये ज़रूरत वगैरह कुछ समझ में नहीं आता।
अच्छा, मैंने फ़ोटो क्लिक कर लिया है तो आप अपना सीरियल एंजॉय करो। मैं चली अपने बुटीक वाले से बात करना है। प्रियंका अपनी बुटीक वाले से कॉल पर बात करती है और बहुत सारी ऑनलाइन साड़ियाँ खरीद कर उसके बुटीक पर भेज देती है और उसी डिज़ाइन के सारे ब्लाउज़ बनाने के लिए बोल देती है। कुछ दिन बाद उसके सारे ब्लाउज़ और अनारकली तैयार हो जाते हैं। उनके साथ में वो बुटीक से खूब सारे सूट भी खरीद कर ले आती है।
हे भगवान, क्या है ये, आज फिर से इतने सारे कपड़े?
इतने सारे कहाँ, बस दो महीने के लिए खरीदे हैं। अब दो महीने तक मैं कुछ भी नहीं खरीदने वाली। इतना सारा सामान हो गया था मेरे पास। वो तो अच्छा है बुटीक वाली दीदी ने मेरे साथ गाड़ी भेज दी, वरना कैसे लाती मैं ये सब। अब दो महीने के लिए इंस्टा पर नए नए आउटफिट्स में पोस्ट करने की टेंशन खत्म।
अरे तुम कभी तो अपनी इस दुनिया से बाहर आओ। मुझे लगता है तुम्हारे दिमाग में इन कपड़ों और इंस्टा की पोस्ट के अलावा और कुछ आता ही नहीं। अरे हर चीज़ की एक लिमिट होती है। हमारी शादी को अभी सिर्फ तीन महीने हुए हैं और तुम्हें पता भी है इन तीन महीनों में तुम कितने कपड़े खरीद चुकी हो? हजारों से तो तुम्हारे कपड़ों का हिसाब कब का निकल गया है।
अरे तो क्या हो गया, हमारे पास पैसों की कमी है क्या? अच्छा ये सब छोड़ो, मैं ये कपड़े ना शीना की अलमारी में रखने जा रही हूँ।
हे भगवान, अब शीना की अलमारी भी भर जाएगी।
प्रियंका सारे कपड़े लेकर शीना के कमरे में जाती है।
अरे भाभी, ये इतने सारे कपड़े लेकर आप यहाँ, कहीं आप मेरी अलमारी में तो ये कपड़े रखने नहीं आई?
अरे वाह, तुम तो बहुत समझदार हो। मैं ये कपड़े मम्मी जी की अलमारी में ही रख देती, लेकिन उनकी अलमारी भर गई है ना, तो सोचा तुम्हारी अलमारी में रख दूं। प्रियंका शीना की अलमारी में ठूस ठूस कर कपड़े रख देती है। उसके बाद भी शीना की अलमारी में उसके सारे कपड़े नहीं आ पाते। अरे यार, तुम्हारी अलमारी तो बहुत छोटी है, बाकी के कपड़े अब मुझे अनीता दीदी की अलमारी में रखने पड़ेंगे।
क्या? अरे भाभी, ये आप क्या कर रही हो? घर में सबकी अलमारियों को भर दोगी तो सब अपने कपड़े कहाँ रखेंगे?
अरे जब तक चल रहा है ठीक है ना, अगर प्रॉब्लम हुई तो नई अलमारी खरीद लेंगे। प्रियंका अपने बाकी के कपड़े लेकर अपनी जिठानी के कमरे में जाती है। अरे प्रियंका, तुम इतने सारे कपड़े लेकर मेरे कमरे में क्यों आ गई? तुम्हारी प्रेस खराब हो गई है क्या? कपड़ों पर प्रेस करने आई हो?
अरे नहीं ना दीदी, ये तो मैंने नए कपड़े खरीदे थे तो वही लेकर आई हूँ। मेरी मम्मी जी की और शीना की अलमारी ना भर गई, सोचा आपकी अलमारी में ये कपड़े रख दूँ।
लेकिन मेरी अलमारी में तो ऑलरेडी मेरे और मम्मी जी के कपड़े रखे हुए हैं। तुमने मम्मी जी की अलमारी में इतने सारे कपड़े रख दिए कि मम्मी जी को अपने कपड़े मेरी अलमारी में रखने पड़े।
ओहो, इसका मतलब मुझे नई अलमारी खरीदनी पड़ेगी। चलो कोई ना, कल मैं अलमारी ऑर्डर कर दूंगी।
अरे प्रियंका, ऐसे तो तुम्हें हर महीने नई अलमारी खरीदनी पड़ेगी, थोड़ा तो समझो।
इसमें समझना क्या है दीदी, अब कपड़े ज़्यादा है तो अलमारी भी खरीदनी पड़ेगी। अच्छा वो सब छोड़ो, मैं चलती हूँ।
प्रियंका तो ये सब बोलकर वहाँ से चली जाती है, लेकिन अनीता समझ जाती है कि अगर इसे अभी ठीक तरह से नहीं समझाया तो कल को घर का कपड़ों से क्या हाल होगा कोई नहीं जानता। अब तो प्रियंका को अच्छी तरह समझाना ही पड़ेगा।
अगले दिन, अरे दीदी इतनी सुबह सुबह कहाँ जा रही हो?
आज शुक्रवार है ना, तो संतोषी माता के मंदिर जा रही हूँ। तुम भी आ जाओ, दोनों साथ में चलते हैं।
अच्छा ठीक है दीदी, मैं अब भी तैयार होकर आती हूँ। मैं भी ना बहुत टाइम से मंदिर नहीं गई, तो इसी बहाने माता रानी के दर्शन भी हो जाएंगे। बस आप थोड़ी देर रुको, मैं अब भी साड़ी चेंज करके आती हूँ।
अरे लेकिन तुमने इतनी अच्छी साड़ी तो पहनी है, साड़ी चेंज करने की क्या ज़रूरत है? ऐसे ही चलो, बहुत अच्छी लग रही हो।
दीदी वो क्या है ना, सुबह मैंने इस साड़ी में इंस्टा पर एक पोस्ट ऑलरेडी कर दी है। अब मंदिर जाऊंगी तो वहाँ पर भी पिक्चर क्लिक करके इंस्टा पर अपलोड करूंगी, तो आउटफिट रिपीट हो जाएगा ना, इसलिए दूसरी साड़ी पहन कर आती हूँ।
अनीता उसकी ये बात सुनकर उसे देखती रह जाती है। थोड़ी देर में प्रियंका दूसरी नई चमचमाती साड़ी पहनकर आती है और अनीता के साथ मंदिर जाती है। माता रानी के दर्शन करके जैसे ही वो दोनों मंदिर से बाहर आती हैं, प्रियंका की नज़र मंदिर के बाहर बैठे कुछ गरीब बच्चों पर पड़ती है, जिन्होंने बिल्कुल फटे पुराने कपड़े पहने हुए थे और उनके पैरों में पहनने को चप्पल भी नहीं थी। उन्हें देखकर प्रियंका के पैर वहीं जम जाते हैं। क्या हुआ प्रियंका, रुक क्यों गई?
दीदी ये बच्चे।
हाँ, ये बच्चे तो यहीं पर रहते हैं। क्यों, क्या हो गया?
हाँ, लेकिन उन्होंने कैसे फटे पुराने कपड़े पहने हुए हैं। अभी तो सर्दियाँ भी आ गई है, ये क्या सर्दियों में भी ऐसे ही कपड़े पहनेंगे?
अब क्या कर सकते हैं प्रियंका, जिसके पास जितना है वो उतने में ही गुजारा करता है। इन बेचारों को दो वक्त का खाना मिल जाए वही उनके लिए बहुत बड़ी बात है। चलो घर चलते हैं।
हम्म।
प्रियंका उस समय तो अनीता के साथ घर लौट आती है, लेकिन उन बच्चों को देखकर उसका मन बेचैन हो गया था। उन बच्चों के बारे में सोच सोच कर उसे पूरी रात नींद भी नहीं आई। तभी अगली सुबह घर वालों को घर के बाहर से प्रियंका की तेज तेज आवाज़ सुनाई दी। सभी उसे देखने गए तो उन्होंने क्या देखा, चलिए हम भी देखते हैं।
ब्रांडेड माल सस्ते में, दो हजार वाला सूट ले जाओ हजार में।
अरे प्रियंका बहू ये क्या कर रही है?
चलो चलकर पूछते हैं।
तीनों उसके पास जाती हैं। अरे प्रियंका ये तुम क्या कर रही हो? ये इतने सारे कपड़ों का ढेर यहाँ पर क्यों लगाया हुआ है?
बस इन सभी कपड़ों को बेच रही हूँ दीदी। लेकिन क्यों भाभी?
ताकि इन्हें बेचकर उनके लिए कुछ खरीद सकूं जिनके पास पहनने को कुछ नहीं है।
क्या मतलब?
मतलब कि कल जब दीदी के साथ मंदिर गई और उन बच्चों को देखा जिनके पास पहनने के लिए कपड़े भी नहीं थे तो बहुत बुरा लगा। मैं अपनी अलमारी में रखा एक कपड़ा भी दोबारा नहीं पहनती और वहाँ उन बच्चों के पास पहनने को एक जोड़ी भी ढंग के कपड़े नहीं थे, पैरों में पहनने के लिए चप्पल नहीं थी। पहले मुझे कभी चीज़ों की वैल्यू समझ में नहीं आई, लेकिन कल जब उन बच्चों को देखा तब समझ में आया कि जो चीज़ मेरे लिए कुछ भी नहीं है उसकी किसी और की ज़िंदगी के लिए कितनी इंपॉर्टेंस हो सकती है। आज से मैंने डिसाइड कर लिया है कि फिजूल में कोई भी कपड़ा नहीं खरीदूंगी। अब जब ज़रूरत होगी तभी शॉपिंग करूंगी और इन सारे कपड़ों को बेचकर उन बच्चों के लिए नए कपड़े और जूते खरीदूंगी।
चलो
फाइनली मेरा मिशन कामयाब हुआ। जो समझाने के लिए मैं तुम्हें वहां पर लेकर गई थी, आखिरकार वो तुम्हें समझ में आ ही गया।
अरे वाह अनीता भाभी, जो कोई नहीं कर पाया वो आपने कर दिखाया। आज समझ में आया कि आप क्यों इनकी जेठानी हो। <laughs>
शीना के इस बात पर सभी हंसने लगते हैं और प्रियंका के साथ मिलकर उन सभी कपड़ों को सेल करने में उसकी मदद करते हैं। प्रियंका उन पैसों से उन बच्चों के लिए नए कपड़े और जूते खरीद कर लेकर आती है और ऐसा करके आज सही मायने में उसके दिल को जो खुशी मिलती है वो उसकी आंखों के आंसुओं से बयां हो जाती है।